एक गाँव में एक गरीब परिवार रहा करता था। उस गरीब परिवार में rudra और मायरा नाम के दो पति पत्नी रहा करते थे। उनका एक बेटा भी था जिसका नाम था वरुण। rudra और मायरा वे दोनों बहुत ही ज़्यादा गरीब थे, इसीलिए वे लोग हर साल कोई भी त्यौहार खुशी से नहीं मना पाते थे, क्योंकि वे लोगों के पास उस त्यौहार को मनाने के लिए पैसे ही नहीं हुआ करते थे। इसलिए एक दिन मायरा rudra से कहती है, सुनो rudra, हम हर साल बहुत ही गरीबी में रहते हैं, इसलिए हम कोई भी त्यौहार खुशी से नहीं मना पाते हैं। इस साल मैं चाहती हूँ कि हम दिवाली बड़ी धूमधाम से मनाएं। तो rudra कहता है, तो मायरा ऐसा मैं क्या करूँ जिससे हम लोग दिवाली बड़ी धूमधाम से मनाएं। तो मायरा कहती है, अरे मैं चाहती हूँ कि तुम इस दिवाली में बहुत ज़्यादा पैसे कमाओ। तो rudra कहता है, मैं पैसे कहाँ से कमाऊँ, तुम तो जानती हो मुझे कोई काम देता नहीं और दिवाली के लिए कुछ ही दिन बाकी है और मैं उन दिनों में ज़्यादा पैसे कैसे कमा सकता हूँ। तो मायरा कहती है, एक काम करो, तुम काम करने मत जाओ, तुम जाकर कहीं से पैसे कुछ उधार लेकर आओ, हम उन पैसों से अपनी दिवाली धूमधाम से मनाएंगे, फिर तुम उन पैसों को काम करके चुका देना। इसके बाद rudra एक सेठ के पास जाता है और उस सेठ के पास से कुछ पैसे उधार लेकर अपने घर लौट रहा होता है। तभी rudra का एक जोरदार कार एक्सीडेंट हो जाता है, जिस हादसे में rudra के दोनों हाथ कट जाते हैं। rudra की ऐसी हालत देखकर मायरा और वरुण वे दोनों बहुत ज़्यादा रोते हैं।